आईस्क्रीम खाना किसको नहीं अच्छा लगता है हर किसी को आईस्क्रीम खाना अच्छा लगता है लेकिन अगर आपको डियाबेटीस है तो आप हमेशा सोचते हैं कि आईस्क्रीम खाऊ या नहीं खाऊ क्योंकि अगर आप आइस्क्रीम खाते हैं तो आपका शुगर लेवल बढ़ जाता है तो घबड़ाये मर्थ आज के वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा सिखाऊंगा कि कैसे डाइबेटीस के मरीज भी आइस्क्रीम खा सकते हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर अनपम घोष है मैं एक डाइबेटीस कोच हूँ और एक फिटनेस नूटिशन स्पेशलिस्ट तो आज मैं आप लोग को सिखाऊंगा कि मैंगो आइस्क्रीम कैसे बनाते हैं खास करके डाइबेटीस मरीजों के लिए तो सबसे पहले हम जान लेता है कि मैंगो आइस्क्रीम बनाने के लिए आपको क्या क्या चाहिए तो मैंगो आइस्क्रीम बनाने के लिए आपको चाहिए आम ऐसे आम आप दो तीन आम ले सकते हैं और आम को लेके आपको काट देना है और काट के आपको इस तरह के आपको अब देखिए यह अमुल फ्रेश क्रीम है यह आपको चाहिए होगा इसके इलावा आपको चाहिए coconut milk तो मेरे पास यह coconut milk है आप देखिए यह coconut milk ठीक है और थोड़ा बहुत स्वीटनर स्वीटनर के लिए आप यूज कर सकते है एरिथ्रोटॉल यह एरिथ्रोटॉल है यह नै oligosaccharide तो यह है fructo oligosaccharide यह fructo oligosaccharide है इसमें एक स्पून में 1 टी स्पून जो है इसमें आपको 5 ग्राम के असपास carbohydrate मिलेगा लेकिन वो 5 ग्राम के असपास जो carbohydrate है वो सिर्फ और सिर्फ फाइवर होगा तो इसमें बहुत सारा फाइवर आपको मिलेगा ठीक है इसके इल आप यूज कर सकते हैं अगर नहीं है तो इसकी जरुष नहीं है आए सीखते हैं mango ice cream कैसे बनाते हैं तो आपने देखा क्या-क्या ingredients चाहिए तो यह सारे ingredients हमारे पास अल्रेडी तयार है तो आए सीखते है mango ice cream diabetes मरीजों के लिए कैसे बनाते हैं तो यह मेरे पास आम है मैंने 300 300 ग्राम मेजर करके रखा था, तो सबसे पहले मैं इसको ब्लेंडर में डाल दूँगा, ठीक है यह मैंने डाल दिया, इसके बाद आपको चाहिए आमूल फ्रेश क्रीम तो थोड़ा सा शेक कर लिजे, और इसको शेक करने के बाद आमूल फ्रेश क्रीम हम इसमें डालेंगे, यह हमने आमूल फ्रेश क्रीम डाला, इसके बाद इसमें हम डालेंगे कोकोनट मिल्क, हमारे पास कोकोनट मिल्क भी है, तो यह कोकोनट मिल्क है, हम इसमें डालेंगे, दो तिन चम्मच आप इसमें डाल सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा कंसिस्टेंसी बनेगा, यह हमने एक चमच डाला ये दूसरा और ये तीन चमच ये हमने coconut milk डाल दिया है ठीक है अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा vanilla extract vanilla extract से भी बहुत अच्छा flavor आता है अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हैं अब इसमें हम दो चीज़ और डालेंगे थोड़ा सा मिठास के लिए ये भी ऑप्शनल है अगर आप डालना चाते हैं तो डाल सकते हैं अगर आपको मीठा पसंद है और शुगर लेवल को नहीं बढ़ाना चाते है तो ये ऑप्शनल है लेकिन मैं डालता हूँ क्योंकि मुझ ये है fructo oligosaccharide और ये आपकी शुगर लेवल को बढ़ाएगा नहीं क्योंकि इसमें जो carbohydrate है ये फाइवर है और फाइवर आपके सहत के लिए बहुत ज़रूरी होता है ठीक है और ये है erythrotol erythrotol भी natural है तो erythrotol डालते हैं आपके पास इस तरह के अगर चमच है छोटा तो आपको ये दो या तीन चमच डाल सकते हैं तो मैं तीन चमच डालूँगा erythrotol का ये एक ये दो और ये तीन ठीक है ये ज्यादा मीठा नहीं होता है stevia जैसा मीठा नहीं होता है तो इसलिए आप डाल सकते हैं आप शूरू में एक बार बनाएए और उसके बाद आपक कि कम है जादा है पहली बार कोई भी चीज परफेक्ट नहीं होता है ठीक है तो अगर आपको लगता है कि ये जादा है तो अगली बार कम डालिए और लगता है कि कम है तो अगली बार जादा डालिए ठीक है अब इसमें मैं थोड़ा सा oligofructosaccharides भी डालूँगा ये oligofructos सेट अब इसको हम ब्लेंड करेंगे एक मिनिट के लिए इसको हम ब्लेंड करेंगे बीच में एक बार आप खोल के इसको चेक कर लीजे कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसा है बहुत ही लाजवाब बन रहा है मैं थोड़ा देर इसको और कर लेता हूँ तो मैंने तक्रीबन एक से दो मिनिट इसको ब्लेंड कर लिया है आए खोल के दिखाते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कैसा है तो इसको हम अभी खोलते हैं और दिखाते हैं और एक बावल ले लिजे और उस बावल में आप इसको डालिए यह देखिए कितना फाइन लग रहा है यह देखिए यह हमारा जो है मैंगो आइस क्रीम का देखिए कितना सुंदर लग रहा है बहुत ही फाइन बहुत ही अच्छा कंसिस्टेंसी है अब इसको हमने क्या करना है मेरे पास यह आप देख सकते हैं 6 ice maker है ice pop maker कि आप इसमें डाल सकते हैं अगर आपके पास यह नहीं है तो आप इसको भी ढखके फृजर में रख दीजे चार से पाछ घंटे के लिए मेरे पास यह ice pop maker है तो इसमें मैं डालता हूं तो आप एक एक करके लिजिए और इसमें आप आराम से डालिए ऐसे डालना है आपने यह मैंने एक डाल दिया और इसी तरह से आप सब में डाल दीजे मैंग आईस्क्री ठीजे लाल दीजे तो इसे सब्सक्राइब ले टोचिए यह आप सोसे आपको यहाइज क्लाइब लीजे बनाना है जो डाइबेटीस के मरीज ले सकते हैं तो अब मैं इसको फ्रीज में रख दूँगा चार से पाज गंटे के लिए और पाज गंटे बाद इसको निकाल के टेस्ट करके आपको दिखाएंगे कि कैसा यह आइसक्रीम बना है तो चार से पाज घंटा हमने इसको पानी में डाल के फिर आप आराम से ऐसे निकाल सकते हैं और यह देखिए कितना खुबसूरत लग रा है हमारा यह MANGGO आइस क्रीम तो कैसा लगाए MANGGO आइस क्रीम कमें जरूर बताना और चैनेल में अगर आप नए है तो चैनेल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दवा दे क्योंकि इस चैनल में आपको इस तरह के वीडियोज मिलते रहेंगे